They remind the noisy creature of the on the earth. ये जो बच्चे जब चिल्लाते हैं तो ये अर्थ का सबसे क्रेचर जानवर जैसे, क्रेचर मतलब जानवर जैसे, जंगली जानवर जैसे लगता है जब ये क्लासरूम में चिल्लाते रहते हैं। I think, यहाँ पर I think मतलब आ, कौन बोल रहे हैं? यहाँ पर जो पोएटर वो कौन है? आर के नारायण। आर के नारायण जो पोएटर हैं वो बोल रहे हैं कि I think there will be an all round benefit if a period of absolutely silence is introduced in every class timetable with a prize at the end of the year for the quietest or the most soft spoken person in the school. तो यहाँ पर आर के नारायण बोल रहे हैं कि I think there, मैं सोच रहा हूँ कि एक there will be an all round benefit, ये करने से हमें बहुत अच्छा ऑल राउंड हमें सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिल पाएगा, मतलब बेनिफिट मतलब लाभदायक हो पाएगा। If a period of absolutely silence, हमें स्कूल में हर एक पीरियड होना चाहिए जिससे साइलेंस रहने का, एब्सोल्यूट साइलेंस मतलब पूरा साइलेंस रहने का एक पीरियड होना चाहिए। Is introduced in every class time table with prize. तो ये हर क्लास के, हर एक क्लास के, एवरी क्लास के टाइम टेबल में होना चाहिए, एक एक पीरियड होना चाहिए जिससे वो साइलेंस रहेंगे। With prize at the end of the year, और इसका प्राइस कब दिया जाएगा? जब इस साल का एंड में, लास्ट में उसका प्राइस दिया जाएगा। जो हर दिन एक एक पीरियड साइलेंस रहेगा उसको साल के, इस ईयर के एंड में उसको प्राइज दिया जाएगा। For the quietest और most soft spoken person in the school, उस प्राइज का नाम क्या होगा? Most soft spoken person in the school. उस प्राइज का नाम क्या होगा? Most soft spoken person in the school. तो हमें यहाँ पर पोएटर क्या सोच रहे हैं? सोच रहे हैं कि हर एक स्कूल के एक एक पीरियड होना चाहिए जो हर एक टाइम के, हर एक क्लास के सारे टाइम टेबल से एक एक पीरियड का साइलेंस होने वाला पीरियड होना चाहिए जिससे वो साइलेंस रहेंगे। जो भी हर दिन के उस पीरियड में साइलेंस रहेगा उससे ईयर के एंड में प्राइस दिया जाएगा। उस प्राइस का नाम क्या होगा? Most soft spoken person in the school.